प्रैक्टिस ग्राउंड में तीन हेलीपैड तैयार किए गए हैं। प्रधानमंत्री मोदी के लिए तैयार किए गए हेलीपैड, इसके अलावा डायल 112 में भी हेलीपैड बना है। पीएम के लिए एसपीजी की टीम हेलीपैड तय करेगी। तो 25 मार्च को शपथ ग्रहण समारोह में शामिल होंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी समेत 200 वीआईपी मेहमान भी आमंत्रित हैं। तो यूपी के पूर्व मुख्यमंत्रियों को भी आमंत्रित किया गया है। तो प्रधानमंत्री मोदी के लिए तैयार किए गए हेलीपैड, इसके अलावा डायल 112 में भी हेलीपैड बनाया गया है। वहीं एसपीजी की टीम हेलीपैड का जायजा लेगी और 25 मार्च को शपथ ग्रहण समारोह में पीएम मोदी समेत 200 वीवीआईपीज फिलहाल आएंगे। तो इकाना स्टेडियम में शपथ ग्रहण की तैयारियां लगातार जारी हैं। तो प्रधानमंत्री मोदी के लिए तैयार किए गए हेलीपैड और किस तरीके से विपक्ष को भी पूरी तरीके से न्योता दिया गया है, यानी कि इस शपथ ग्रहण समारोह को पूरी तरीके से भव्य बनाने की कोशिश की जा रही है और एक ऐसा संदेशा जो 2024 के लिए भी कहीं ना कहीं एक जमीन तैयार करना पूरी तरीके से। और ज्यादा जानकारी के लिए बात करेंगे अपने संवाददाता अभिषेक पांडे से। अभिषेक, लगातार आप इकाना स्टेडियम से हमें अपडेट दे रहे हैं, क्या कुछ तैयारियां हैं? अब जो लेटेस्ट अपडेट है हेलीपैड को लेकर के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के लिए फिलहाल क्या कुछ खास तैयारियां हैं?
देखिए, बेहद भव्य और आकर्षक शपथ ग्रहण ये देखने को मिलेगा। सत्तर हजार लोग बैठ करके इस शपथ ग्रहण समारोह को देखेंगे। इकाना स्टेडियम में पचास हजार सीटिंग कैपेसिटी है जहां पर दर्शक बैठ सकते हैं। इसके अलावा तकरीबन बीस हजार कुर्सियां भी लगाई गई हैं मैदान के खाली हिस्सों में।
हम्म
तो सत्तर हजार लोग इस ऐतिहासिक शपथ ग्रहण समारोह का हिस्सा बनेंगे। प्रधानमंत्री मोदी भी आ रहे हैं, तो ऐसे में इसी स्टेडियम के ठीक पिछले हिस्से में फुटबॉल प्रैक्टिस ग्राउंड है जहां पर खिलाड़ी प्रैक्टिस करते हैं। उस जगह पर तीन हेलीपैड बनाया जा रहा है। पीएम के पीएम का जो रूट प्रोटोकॉल होता है उसके मुताबिक अगर पीएम कहीं चौपर से जाते हैं तो तीन हेलीपैड बनाए जाते हैं, तो वो तीन हेलीपैड बन करके तैयार हो गए हैं। इसके अलावा महज तकरीबन 500 मीटर की दूरी पर ही डायल 112 का मुख्यालय है UTTAR PRADESH का, वहां भी हेलीपैड बनाया गया है।
जी।
एसपीजी की टीम 48 घंटे पहले अपने कब्जे में ले लेगी दोनों हेलीपैड्स को।
हम्म
सुरक्षा का सुरक्षा मानकों को देखा जाएगा, रूट प्लान को देखा जाएगा और उसके बाद तय किया जाएगा किस हेलीपैड का इस्तेमाल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के लिए करना है।
जी।
दूसरा हेलीपैड रिजर्व में रखा जाएगा कि अगर पहले हेलीपैड में कोई तकनीकी समस्या आती है तो दूसरे पर चौपर को वहां पर वहां पर वहां पर उतारा जाएगा।
एंट्री कराई जा सकती। जी
तो ये व्यवस्थाएं चल रही हैं। दो हेलीपैड पैरेलल तैयार किए गए हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ तकरीबन 200 वीवीआईपी इस समारोह में शिरकत करने वाले हैं। तो बेहद खास और आकर्षक शपथ ग्रहण समारोह ये होने जा रहा है और ये तैयारियां लगातार चल रही हैं। जिला प्रशासन, एसपीजी और नगर निगम, तमाम अलग अलग टीमें एक साथ लगी हुई हैं।
जी
साथ ही साथ राजभवन की तरफ से निमंत्रण भेजने जाने अब शुरू हो गए हैं। जो वीवीआईपीज आने हैं उनके लिए निमंत्रण पत्र भेजा जा रहा है शपथ ग्रहण में आने के लिए। और एक, एक पहले से एक लंबी परंपरा लंबे कई सालों से चली आ रही है कि राजभवन की तरफ से सभी पूर्व मुख्यमंत्रियों को शपथ ग्रहण का निमंत्रण पत्र भेजा जाता है और वो भी सभी पूर्व मुख्यमंत्रियों मसलन अखिलेश यादव, मायावती, मुलायम सिंह यादव, जो भी पूर्व मुख्यमंत्री इस समय है उनको शपथ ग्रहण का न्योता भेजा जाएगा।
जी। जी बिल्कुल, यानी कि साफ तौर पर तैयारियां कहा जाए कि जबरदस्त तरीके से चल रही हैं। और इस बीच अगर बात करें शीर्ष नेतृत्व के साथ साथ संघ के लोगों को भी आमंत्रित किया गया, विपक्ष को भी पूरी तरीके से आमंत्रित किया गया, उसके लिए भी प्रक्रिया फिलहाल जारी है राजभवन की तरफ से। कहा जा सकता है अभिषेक कि एक भव्य समारोह का आयोजन और बड़े पैमाने पर आयोजन, क्योंकि 2024 तक भी जिस तरीके से इसकी जो अक्स साफ तौर पर देखा जा सकता है और इसके मायने दूर तक देखे जा सकते हैं साफ तौर पर इस भव्य शपथ ग्रहण समारोह के।
देखिए, एक, एक बड़ा संदेश देने की भी कोशिश है भारतीय जनता पार्टी की, और हो भी क्यों ना, क्योंकि सैंतीस साल बाद एक मौका आया है कि जब कोई पार्टी की सरकार दोबारा आ रही है।
हम्म
इससे पहले कांग्रेस की सरकार बनी थी, लेकिन अब सैंतीस साल बाद भारतीय जनता पार्टी की सरकार दोबारा आई है। 2017 में बीजेपी की सरकार बनी, योगी आदित्यनाथ मुख्यमंत्री बने और अब दोबारा उनकी सरकार 2022 में आ रही है। तो इसके दूर तक मैसेज देने की भी एक बात है। तमाम मिथकों को तोड़ा गया है, तमाम जो परंपराएं इससे पहले जो मान्यताएं थी उनको तोड़ा गया है और UTTAR PRADESH एक केंद्र बना है भारतीय जनता पार्टी के लिए राजनीति का।
हम्म
तो ऐसे में यहाँ पर हर एक घटना को एक बड़े रूप में भव्यता के साथ पेश कर रही है बीजेपी, और इसीलिए इस शपथ ग्रहण समारोह के हर हिस्से को टच करने की कोशिश किया जा रहा है, जिससे 2024 का जो लोकसभा चुनाव हुआ वो कहीं ना कहीं इससे प्रभावित हो।
जी। बहुत बहुत शुक्रिया इस तमाम सारी जानकारी के लिए अभिषेक। हापुड़ से बड़ी खबर, जहां पर टोल कर्मचारी का शव मिलने से सनसनी मच गई। कर्मी की हत्या कर शव।